हेलो फ्रेंड्स, होपफुली आप सभी लोग अच्छे होंगे। सो, सबसे पहले नए साल 2024 की मेरी तरफ से आप सभी को बेस्ट विशेस। मैं ये प्रे करूँगा गॉड से कि जो भी ड्रीम्स हैं वो इस ईयर आपकी पूरी हों। सो, हम 3rd semester NEP के अकॉर्डिंगली जो सिलेबस कर रहे थे एल्जेब्रा में, एब्स्ट्रैक्ट अलजेब्रा बेसिकली, तो उसके कॉन्टिन्यूएशन में अब जो स्टार्ट करेंगे टॉपिक वो क्या है, परमुटेशन ग्रुप। और ये बहुत इंपॉर्टेंट ग्रुप होता है फ्रेंड्स। मैं आपके होम एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से ये कर रहा हूँ वीडियोस, और मोटिव भी मेरा यही है, इसके साथ साथ आपका आईआईटी जैम या फिर नेट। तो अगर आप 3rd sem में हैं तो टारगेट आईआईटी जैम का होगा। आप देखेंगे कम से कम एक से दो क्वेश्चंस आपका परमुटेशन ग्रुप से हमेशा आईआईटी जैम में आता है। और अगर डायरेक्ट न भी आया तो काउंटर एग्जांपल्स जब बनाते हैं तो वहाँ पे ये परमुटेशन ग्रुप बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, खास करके जब हमें ऐसे ग्रुप्स की ज़रूरत पड़ती है ना कि जो नॉन अबेलियन ग्रुप्स। तो इन जनरल मैं हम हर एक परमुटेशन ग्रुप तो नहीं, बट इन जनरल जो है ना ये परमुटेशन ग्रुप जो होते हैं ना नॉन अबेलियन होते हैं, ठीक है ना। कुछ को छोड़ दीजिए, एन इक्वल टू थ्री के आगे आप जैसे ही जाएँगे तो वही सिमेट्रिक ग्रुप हम आगे करेंगे। परमुटेशन ग्रुप का स्पेशल केस है सिमेट्रिक ग्रुप, तो सिमेट्रिक ग्रुप्स बड़े इंपॉर्टेंट होते हैं, ठीक है। तो structure wise non abelian groups के काउंटर एग्जाम्पल में हम लोग इनका बहुत यूज करते हैं और ये बहुत ही रिच ग्रुप्स होते हैं, ठीक है। चलिए एनीवेज, तो स्टार्ट करते हैं परमुटेशन ग्रुप्स। परमुटेशन ग्रुप समझने के लिए सबसे पहले हमें समझना पड़ेगा ना कि एक परमुटेशन क्या होता है, ठीक है। परमुटेशन क्या होता है उसी के बाद बात करेंगे ग्रुप्स। देखिए ग्रुप की बात करूं तो ग्रुप क्या होता था, बेसिक हमने सीखा था एक नॉन एम्प्टी सेट जी, इस पे जो है एक बाइनरी ऑपरेशन होना चाहिए था, ठीक है ना, और वो बाइनरी ऑपरेशन सर्टेन कंडीशंस को सेटिस्फाई करे, लाइक, आ, एसोसिएटिव हो बाइनरी ऑपरेशन, आइडेंटिटी एलिमेंट मिले और हर एक एलिमेंट का इनवर्स मिले। ग्रुप के लिए इतना ही कंडीशन था, हमने डिटेल में जाके देखा, बहुत सारे एग्जाम्पल्स भी किए, साइक्लिक ग्रुप्स तक हमने कवर किया। तो अगर मैं बोलूं कि ये परमुटेशन ग्रुप, तो ये ग्रुप है, तो अब ग्रुप है तो इस ये नॉन एम्प्टी सेट पहली चीज होना चाहिए। अब नॉन एम्प्टी सेट है तो इसके एलिमेंट्स कैसे होंगे, तो ये शायद पहला ग्रुप आप पढ़ेंगे, इसलिए ट्रिकी होता है कि इस ग्रुप के एलिमेंट्स जो है ना मैपिंग्स होते हैं, मत-, मैपिंग मतलब क्या, फंक्शंस, और वो भी बाइजेक्टिव फंक्शंस, ठीक है। तो चलिए, तो अब पहले समझते हैं परमुटेशन क्या होते हैं, ठीक है ना। तो परमुटेशन समझने के लिए मैं एक नॉन एम्प्टी सेट लिया ए, ठीक, एक नॉन एम्प्टी सेट लिया ए। तो इस सेट पे अगर मैं परमुटेशन डिफाइन करता, करना चाहता हूं तो जो परमुटेशन होगा वो एक मैपिंग होगी। मैं नोटेशन एफ लिखता हूं इसी सेट से इसी सेट पे, ठीक है ना, सच दैट ये मैपिंग क्या हो जाए, बाइजेक्टिव। फिर से मैं फिर से आता हूं, क्या मैं बोल रहा हूं, एक सेट लीजिए ए नॉन एम्प्टी सेट है, तो एक परमुटेशन जो इस पे डिफाइन करते हैं तो परमुटेशन क्या होता है इस सेट पे, एक बाइजेक्टिव मैपिंग होती है इसी सेट से लेके इसी सेट पे। सिंपल सा एग्जाम्पल डेफिनेशन मैंने आपको बताया, क्या, एक बाइजेक्टिव मैपिंग इस सेट से लेके इसी सेट पे, इसी को हम क्या बोलते हैं, परमुटेशन। समझ में आ गया? तो चलिए पहले इसको डिफाइन कर दूं, मैंने एक्सप्लेन किया, फिर आगे मैं एग्जाम्पल्स करने की कोशिश करूंगा। चलिए, सो, आ, जो सबसे पहला डेफिनेशन है वो क्या, परमुटेशन। परमुटेशन, सो परमुटेशन एक मैपिंग होता है किसी भी सेट से उसी सेट पे जो कि बाइजेक्टिव होता है। क्लियर हो गया? तो बस उसी को लिखते हैं। सो, आ, मैं अब इसको लिखूं, so let A be a set, ये कोई भी सेट है, ठीक है ना, a set, of course non empty set होना चाहिए, मैं लिख देता हूं be a non empty set, non empty set, ठीक है ना। A permutation, a permutation on A is a bijective function, is a bijective function या mapping bijective function f from A to A। बस एक लाइन में डेफिनेशन। तो कोई परमुटेशन इस सेट पे क्या होगा, सेट जो मैंने लिया नॉन एम्प्टी सेट, एक बाइजेक्टिव फंक्शन होता है f from A to A, ठीक है। अब ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे बाइजेक्टिव अगर भूल गए आप, पता होगा बाइजेक्टिव का मतलब क्या होता है। किसी भी फंक्शन को मैं बोलूँगा बाइजेक्टिव है, उसका मतलब क्या, ये वन वन हो ना, वन वन हो प्लस ऑन टू ना, वन वन को ही बोलते हैं समटाइम्स इंजेक्टिव, और ऑन टू को क्या बोलते हैं, सर्जेक्टिव। तो कई नाम है इसके, वन वन के जैसे इंजेक्टिव हो गया, ऑन टू का सर्जेक्टिव बोलते हैं, तो बट वन वन और ऑन टू कॉमन नेम है, तो मैंने ये बताया। सो दैट मीन्स क्या हुआ कि कोई भी परमुटेशन किसी भी सेट पे।
एक बाइजेक्टिव मैपिंग होता है उसी सेट से उसी सेट पे। सिंपल सा एग्जांपल, समझ में आ गया, क्लियर हो गया। अब चलिए, अब अगर ये समझ में आया तो कुछ नोट करके मैं लिखता हूं, ठीक है। मैं नोट करके सिंपली मैं नोट करके लिख देता हूं। कुछ बुक्स में ना क्या करते हैं कि ये जो सेट ए है, मैंने क्या लिखा था, नॉन एम्प्टी सेट, कोई भी, तो ये डिफिनीशन में क्या करते हैं, इसको बोलते हैं, ये जो मैपिंग मैंने लिया तो बोलते हैं कि ये ट्रांसफॉर्मेशन बोलते हैं, ट्रांसफॉर्मेशन, ठीक है। अगर मैं ये जो सेट मैंने, मैंने जो डिफाइन किया ना, कोई भी नॉन एम्प्टी सेट मतलब फाइनाइट या इनफाइनाइट, तो ट्रांसफॉर्मेशन इस मैपिंग को बोलते हैं। और फिर बोलते क्या है कि अगर ये सेट ए फाइनाइट हो जाता है तो उसको हम क्या बोलते हैं, परमुटेशन। लेकिन ऐसा नहीं, हायर मैथमेटिक्स में जो भी अच्छी बुक्स आप पढ़ें, जैसे मैं जो बुक्स आपको बोलता हूँ, जॉन बी फ्रेले की बुक है, जैन नागपाल भट्टाचार्य की बुक है, ठीक है ना, या फिर आप गैलियन की बुक पढ़ें तो वहाँ पे बस सिंपली परमुटेशंस लिखते हैं, ट्रांसफॉर्मेशन का बहुत कम टर्म यूज करते हैं। मैंने यहाँ पे ये बता दिया इसलिए कि अगर कभी ट्रांसफॉर्मेशन आ गया तो आप बोलेंगे कि सर ने तो पढ़ाया नहीं था। नहीं, इसी परमुटेशन को ही ट्रांसफॉर्मेशन बोलते हैं, बस ये समझिए। अब वो ऑथर अगर लिखता है तो बोलता क्या है कि ये जनरल सेट है, मतलब फाइनाइट हो या इनफाइनाइट, तो उस केस में इस मैपिंग जो बाइजेक्टिव मैपिंग है उस सेट से उस सेट पे उसको ट्रांसफॉर्मेशन बोलते हैं। और अगर ये नॉन एम्प्टी सेट फाइनाइट हो जाए, मतलब जिसमें फाइनाइट नंबर ऑफ एलिमेंट्स हो जाए, तो इसी ट्रांसफॉर्मेशन को हम क्या बोल देते हैं, परमुटेशन। तो कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, परमुटेशन मतलब ट्रांसफॉर्मेशन ही, ठीक है। चलिए, तो इसको बस मैं बता दिया, अब थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। तो आपको बस केवल परमुटेशन पे फोकस करना है, ट्रांसफॉर्मेशन भूल जाइए, बस वो आए तो आप देख लीजिएगा, समझ लीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं है। सो परमुटेशन मैंने डिफाइन किया, ठीक है। अब हम जब भी बात करेंगे ना, देखिए फाइनाइट सेट पे ही परमुटेशंस की बात करेंगे और परमुटेशन ग्रुप फाइनाइट सेट पे ही हम डिफाइन करेंगे, समझ में आ गया। तो यहाँ पे मैं कुछ परमुटेशंस निकालने की कोशिश करता हूँ, थोड़ा सा आपको एक एग्जांपल लेके। तो चलिए एक एग्जांपल के थ्रू मैं बताने की कोशिश करता हूँ कि अगर एक नॉन एम्प्टी सेट लेता हूँ फाइनाइट, मैं फाइनाइट पे आ रहा हूँ आपको उस, तो अगर ए फाइनाइट सेट है।
जिसमें एन नंबर ऑफ एलिमेंट्स है ना, तो उस सेट से उसी सेट पे कितने परमुटेशंस बनेंगे। कितने परमुटेशंस मतलब कितने बाइजेक्टिव मैपिंग बनेंगे। अगर मैं बोलूं एक फाइनाइट सेट देके कि बताओ भैया इस पे कितने परमुटेशंस बनेंगे, तो परमुटेशंस अगर मैं पूछूं तो डिफिनीशन से मुझे यही निकालना है कि उस पे कितने बाइजेक्टिव मैपिंग्स बनेंगे। क्लियर है? तो अगर मैं एक सेट लेता हूं फॉर एग्जांपल ए, जिसमें मैंने दो एलिमेंट्स लिए, फॉर एग्जांपल ए वन और ए टू, फॉर एग्जांपल मैं बोलूंगा कि आप इस पे जितने परमुटेशंस बनेंगे निकालो। अब परमुटेशंस मतलब क्या, कितने बाइजेक्टिव मैपिंग्स बनेंगे। तो देखिए बाइजेक्टिव मैपिंग आपको निकालना आता है, बिल्कुल आता है। चलिए यहां से मैं आया, सेम सेट है तो यहाँ पे मेरा ए वन है, यहाँ पे ए टू है, यहाँ पे भी ए वन है, यहाँ पे भी ए टू है। कितने मैपिंग्स बनेंगे यही हमें निकालना है। तो देखिए एक तो सबसे आसान तरीका है, मैपिंग्स के साथ साथ क्या होना चाहिए, बाइजेक्टिव। तो देखिए एक तो मैं ये तरीका है कि ए वन को ए वन के साथ, ए टू को ए टू के साथ। तो देखिए अलग अलग एलिमेंट्स की अलग अलग इमेजेस और कोडोमेन सेट में कोई एलिमेंट बैकएंड नहीं है, मतलब ये वन वन भी हो गया और ऑन टू भी हो गया, ये बाइजेक्टिव हो गया। तो ये एक परमुटेशन बन गया सेट ए से लेके सेट ए पे। उसी तरीके से दूसरा परमुटेशन बनाने की कोशिश, मतलब दूसरी बाइजेक्टिव मैपिंग सेम सेट से सेम सेट पे। तो यहाँ पे A one, A two, A one, A two. दूसरा क्या होगा, वन वन और ऑन टू दोनों आपको बनाना है, ये चीज़ ध्यान रखना है, तो ध्यान दीजिए। दूसरा जो है, मैं ए वन को ए टू पे लेके चला जाऊं, ए टू को ए वन पे लेके चला जाऊं। तो यहाँ पे भी आप देखेंगे कि ये जो मैपिंग है इसका नाम मैं दे देता हूँ एफ टू, ठीक है। ये भी बाइजेक्टिव है, क्यों? यहाँ पे अलग अलग एलिमेंट्स मैं ले रहा हूँ डोमेन सेट में, अलग अलग इमेजेस हैं और यहाँ पे कोई एलिमेंट वैकेंट नहीं है, मतलब ये ऑन टू भी हो गया, तो वन वन भी है और ऑन टू भी है। अब इसके अलावा कोई और बनाने की कोशिश करेंगे इन दोनों के अलावा तो और नहीं बनेगा। कैसे, मैं एक आपको फर्दर एक्सप्लेन करके दिखाता हूँ। एफ वन एफ टू के अलावा और कोई नहीं बनेगा, कैसे, ये देखिए, ये मेरा कोई बनाने की कोशिश कर रहा हूँ मैं इसके अलावा, तो A one A one A two. अब ये जो स्ट्रक्चर था, मतलब ए वन ए वन पे जाए, ए टू ए टू पे जाए, या फिर ए वन ए टू पे, ए टू ए वन पे, इसके अलावा बनाना चाहता हूँ। तो अब पॉसिबिलिटी क्या है कि अब मान लीजिए मैं चाहता हूँ कि इन दोनों के अलावा, तो दोनों के अलावा फिर एक ही पॉसिबिलिटी है। देखिए ये ऐसी बनेगी, या फिर ए वन भी ए वन पे जाए, ए टू भी ए वन पे जाए, ठीक है। तो इस केस में ये वन वन भी नहीं है, ध्यान दीजिएगा ये वन वन ही नहीं है। क्यों? क्योंकि अलग अलग एलिमेंट्स की एक इमेज आ जा रही है और ऑन टू भी नहीं बन पा रहा है। इस तरह से और कोई कॉम्बिनेशन आप बनाएंगे ना, मैपिंग तो शायद हो जाए, लेकिन वो वन वन ऑन टू नहीं होगा, मतलब बाइजेक्टिव नहीं बनेगा। तो यहाँ पे केवल और केवल क्या दो ही बाइजेक्टिव मैपिंग्स बनते हैं, ठीक। तो मतलब क्या हुआ कि अगर मैं एक सेट लिया जिसमें दो एलिमेंट्स हैं, तो उनमें जो है नंबर ऑफ बाइजेक्टिव मैपिंग्स कितने हैं, दो, ये एफ वन और एफ टू, मतलब नंबर ऑफ परमुटेशंस कितने हैं, यही दो हैं, एफ वन और एफ टू। मैं समझा पाया कि नहीं, प्लीज बोलिएगा। तो अब मैं यहाँ पे अगर कलेक्शन लिखूं, सेट ए जो मैंने लिया उस पे कितने परमुटेशंस बने, तो आप लिखेंगे क्या, F one comma F two, जहाँ पे एफ वन क्या है ये मैपिंग और एफ टू जो है ये मैपिंग। अब इसको लिखते कैसे हैं, अगर आप देखें शुरुआत में तो आप लिखना चाहें तो एफ वन को ऐसे लिखते हैं ना, फंक्शन लिखने के लिए क्या तरीका था, ऐसे ऐसे लिखते हैं, A one A two domain set में और इनकी इमेजेस, तो ए वन की इमेज नीचे, नीचे इमेज लिखते हैं, ऊपर एलिमेंट्स, तो ए वन और ए टू का इमेज क्या है मेरा ए टू, ये हो गया। उसी तरीके से A one A two, A one का इमेज देखिए मेरा यहाँ पे ए टू है, ए टू का इमेज मेरा ए वन है। तो आप इस तरह से भी लिख सकते हैं, ठीक है ना। तो ये मेरा एफ वन है और ये मेरा एफ टू है, या सिंपली ऐसे लिख देंगे, ये अंडरस्टूड है कि एफ वन एफ टू ऐसे मैंने बनाया। क्लियर हुआ, ठीक। तो इसमें दो ही परमुटेशंस बनेंगे अगर मैं कोई भी सेट, कोई भी सेट आप लेते हैं दो एलिमेंट्स का। थ्री एलिमेंट्स वाला बता देता हूं, एक आधा और एग्जांपल थोड़ा अच्छे से कर दूं। चलिए, अगर मैं ए को थ्री एलिमेंट्स ले लूं, A one A two A three, कितने बाइजेक्टिव मैपिंग्स बनेंगे यहाँ पे, तो उसको निकालने की कोशिश करते हैं। तो सबसे पहला जो बाइजेक्टिव मैपिंग टोटल सिक्स बनते हैं, देखिए ये।
ठीक, ए ए। अब यहाँ पे जो एलिमेंट्स है उस पर मैं थोड़ा सा अब लिखता हूँ, A one, A two, A three, A one, A two, A three, ठीक। अब देखिए ये है मेरा, पहले मैं लिख दिया एफ वन, तो एफ वन सबसे आसान होगा क्या, ए वन को ए वन पे ले जाइए, ए टू को ए टू पे ले जाइए, ए थ्री को ए थ्री पे। तो देखिए अलग अलग एलिमेंट्स की अलग अलग इमेजेस, और यहाँ पे कोई एलिमेंट वैकेंट नहीं है, मतलब ऑन टू हो गया, तो वन वन भी हो गया, ऑन टू भी हो गया, ये एक मैपिंग बना। नेक्स्ट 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 बनाने की कोशिश करिए। तो ये देखिए ये परमुटेशंस बन रहे हैं, बाइजेक्टिव मैपिंग मतलब परमुटेशंस, तो ये कॉन्सेप्ट होना चाहिए आपको क्लियर बिल्कुल, ये जो बोलता है इसका मतलब क्या होता है। फिर A one, A two, A three, A one, A two, A three. अब यहाँ पे अगला मैं बनाने की कोशिश करता हूँ एफ टू, ठीक है। तो ये क्या बनेगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए मैं क्या किया, ए वन को ए वन पे ले गया, ठीक, और इन दोनों को चेंज कर दिया, ए टू को ए थ्री पे और ए थ्री को ए टू पे। मैं समझा पाया कि नहीं, ठीक है। ये हो गया, ये एक बना। देखिए अलग अलग एलिमेंट्स की अलग अलग इमेजेस, यहाँ पे कोई वैकेंट नहीं है, बाइजेक्टिव मैपिंग बन गया, मतलब ये परमुटेशन हो गया। अगला एक और, अगला एक और, ए ए, अब यहाँ पे भी एलिमेंट मैं लिख देता हूँ A one, A two, A three, A one, A two, A three, okay. ये तो यहाँ पे मैंने लिख दिया एफ थ्री, ठीक। अब यहाँ पे फिर से वही आप स्ट्रेटजी वही अपनाएँ। अब ए वन को फिक्स किया था, ए टू को फिक्स कर दीजिए ए टू पे, और ए वन को मैं ले गया ए थ्री पे, ए थ्री को ले गया ए वन पे। देखिए ए टू को फिक्स किया, ए वन को ए थ्री, अलग अलग एलिमेंट्स की अलग अलग इमेजेस, और यहाँ पे कोई एलिमेंट वैकेंट नहीं, कोई वैकेंट नहीं मतलब ऑन टू, अलग अलग एलिमेंट्स की अलग अलग इमेजेस, वन वन, बाइजेक्टिव हो गया मतलब परमुटेशन। और भी बनेंगे क्या? बिल्कुल बनने चाहिए, जरा देखिए क्या होता है।
बिल्कुल बनेंगे, और भी मेरे ख्याल से बनेंगे। कैसे, ध्यान दीजिएगा, मैं कोशिश करता हूँ। चलिए, तो तीन बन गए। एक देखिए और भी पॉसिबल है कि आप कोशिश करिए। तो यहाँ पे A one, A two, A three, A one, A two. अब चलिए यहाँ पे मैं क्या किया, यही जो रूल हमने चूज किया था, ए थ्री को मैंने ए थ्री पे ले गया, फिक्स किया, ए वन को ए टू पे, ए टू को ए वन पे, तो ये भी एक बना। इन सबसे अलग ये भी देखिए, अलग अलग एलिमेंट्स की अलग अलग इमेजेस, यहाँ पे कोई एलिमेंट पैकेट नहीं। चलिए फिर ठीक, अब कोई बना सकते हैं और प्लीज़ चेक करिएगा और बन सकता है क्या। सो यहाँ पे A one, A two, A three, A one, A two, A three, ठीक है। अब एफ फाइव क्या हो जाएगा, प्लीज़ बोलिएगा। अब अगला, तो यहाँ पे ए वन को ए टू पे ले जाइए, कलर चेंज करते हैं, ए वन को ए टू पे, ठीक है ना, ए टू को ए थ्री पे और ए थ्री को ए वन पे। प्लीज चेक करिए, ये भी देखिए इन सबसे अलग है कि नहीं। ए वन को ए टू पे ले गया, ठीक है ना, ए टू को ए थ्री पे, ए थ्री को ए वन पे, ठीक है ना। चलिए ये एक बना, ये भी इन सबसे अलग है, देख लीजिए, प्लीज चेक करिए, ये भी अलग है, ठीक, ठीक है कि नहीं, प्लीज बोलिएगा। अब ये हो गया, अब एक और बनना चाहिए, उसको भी मैं देखता हूँ। एफ फाइव हो गया, F six, A A, A one, A two, A three, A one, A two, A three, ठीक। अब यहाँ पे क्या करिए, ए वन को ए टू पे, ए टू को ए थ्री पे, ठीक है ना, नहीं ये तो बना चुका हूँ मैं, हाँ ये तो बना चुका हूँ, ये अभी बनाया ना ए वन को ए टू पे, इसको हटाते हैं, इसको हटाते हैं। आ, ए वन को ए थ्री पे ले जाइए, ठीक है ना, ए थ्री को ए थ्री को ए टू पे, ठीक है ना, और ए टू को ए वन पे, प्लीज़ चेक करिएगा। ये भी अलग बन गया, प्लीज़ चेक करिएगा। ए वन ए थ्री पे यहाँ पे कहीं था, ए वन देखिए ए थ्री पे था, लेकिन यहाँ पे मैंने क्या किया था कि ए थ्री को ए वन पे देखिए और ए टू को ए टू पे फिक्स था, यहाँ पे अलग अलग मैं ले गया, बिल्कुल अलग होगा, प्लीज़ चेक कर लीजिएगा। तो ये टोटल सिक्स बाइजेक्टिव मैपिंग्स बनेंगे। इसके अलावा अब आप कोशिश करेंगे ना तो या तो वो उसी इन्हीं छः में से कोई एक हो जाएगा, या फिर अगर दूसरा बनाने की कोशिश करेंगे तो वो या तो वन वन नहीं रहेगा या तो ऑन टू नहीं रहेगा, ठीक है। ये टोटल छः बने। अब इसको मैंने नाम दे दिया एफ या एफ सिक्स, ठीक है ना, ठीक, क्लियर हुआ। चलिए तो अब मैं आता हूँ ये टोटल से, तो अब मैं बोलूँ कि भाई ठीक है, इस सेट पे जो ए मैंने थ्री एलिमेंट्स लिया था, टोटल कितने परमुटेशंस बने, तो ये एफ वन, ये एफ टू, ये F three, F four, F five और एफ सिक्स, ये टोटल, ये टोटल छः बने। क्लियर हुआ? प्लीज़ बोलिएगा। तो टोटल छः बने। यहाँ से एक पैटर्न बनता है और वो आपको पता है, तो वो पहले भी अगर मैपिंग अगर आप पढ़े हैं तो चीज़ें आपको क्लियर होंगी, नहीं है तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ। ये मैं इतना कॉन्फिडेंटली क्यों बोल रहा हूँ कि इसके अलावा और नहीं बनेगा, तो सिंपल सी बात है, इफ़ जो सेट ए मैं ले रहा हूँ फाइनाइट है जिसकी कार्डिनलिटी एन है, ठीक है ना, तो जो इसमें सेट ऑफ ऑल परमुटेशन, ये जो है ना एस ए मैं लिख रहा हूँ, कलेक्शन ऑफ ऑल परमुटेशंस, इसकी कार्डिनलिटी क्या होती है, एन फैक्टोरियल ना, एन फैक्टोरियल। तो मतलब क्या हुआ कि अगर कोई भी सेट फाइनाइट लेते हैं, उस पर अगर, उसमें अगर एन एलिमेंट्स हैं, ठीक है ना, तो उस पर कितने परमुटेशंस बनेंगे, कितने बनेंगे, एन फैक्टोरियल। यहाँ पे वेरीफाई कर लीजिए, वेरीफाई कर लीजिए। पहला एग्जाम्पल जो मैंने लिया था, ठीक है ना, पहला एग्जाम्पल जो लिया था इसको एग्जाम्पल टू कर देता हूँ और पहले वाले को एग्जाम्पल वन, ठीक। तो यहाँ पे जो पहला एग्जाम्पल लिया था इसमें इस सेट में दो एलिमेंट्स थे, इसकी कार्डिनलिटी देखिए टू हो गई, तो कितने आएंगे, कार्डिनलिटी कितना होना चाहिए था इसमें, टू फैक्टोरियल, और टू फैक्टोरियल की वैल्यू कितनी होती है, टू। तो देखिए ये दो एग्जैक्टली दो परमुटेशंस है। एग्जाम्पल टू में अगर आप वेरीफाई करना चाहते हैं तो एग्जाम्पल टू में जो ए की कार्डिनलिटी है मैंने कितना लिया था देखिए थ्री एलिमेंट्स, तो एन इजकल टू थ्री हुआ, तो एस ए का कार्डिनलिटी कितना होना चाहिए था, थ्री फैक्टोरियल, और थ्री फैक्टोरियल की वैल्यू कितनी होती है, सिक्स। और देखिए ये टोटल सिक्स परमुटेशंस मैंने बनाए हैं।
यहाँ तक क्लियर हुआ? तो यही सबसे बेसिक होता है कि जो परमुटेशन आप निकालते हैं ना किसी भी नॉन एम्प्टी सेट पे, ऑफकोर्स हम फाइनाइट सेट की बात करेंगे, तो अगर एन नंबर ऑफ एलिमेंट्स है तो टोटल एन फैक्टोरियल उतने ही परमुटेशन उस सेट पे बनेंगे। जैसे मैंने दो एग्जांपल लेके आपको विजुअलाइज करवाने की कोशिश किया कि वो एग्जैक्टली परमुटेशन मतलब बाइजेक्टिव मैपिंग्स, तो वो मैपिंग्स क्या बनेंगी बाइजेक्टिव जो कि होंगी वो आपके स्क्रीन पे मैंने एक्सप्लेन किया। प्लीज बोलिएगा, ठीक। अब अगर कोई नॉन एम्प्टी सेट लेते हैं, फाइनाइट हो गया, ठीक है, हम फाइनाइट पे ही फोकस करेंगे, इनफाइनाइट होगा तब भी चलता है। इनफाइनाइट में कुछ बुक्स में उसी को मैं बोल रहा था ना, ट्रांसफॉर्मेशन बताते हैं। एनीवेज, अब हम ये बताना चाहते हैं, हम फाइनाइट सेट पे ही स्टिक करेंगे अपने आप को। तो यहाँ पे अगर कोई फाइनाइट सेट लेता हूँ तो उस पे, उस सेट पे जितने परमुटेशंस हैं उनके कलेक्शन को मैं एस ए से रिप्रेजेंट करता हूँ, ठीक है। तो मैं बोलता हूँ कि ये एस ए जो है ना, ये क्या करेगा, एक ग्रुप फॉर्म करेगा। अब यहाँ पे ध्यान दीजिए, ए जो फाइनाइट सेट में बोल रहा हूँ, मैं पहले ही डिफाइन किया था ना, नॉन एम्प्टी होना चाहिए, वन एलिमेंट हो तब भी चलेगा, लेकिन एम्प्टी नहीं होना चाहिए। तो मैंने दो से स्टार्ट किया, वन पे तो बहुत ईजी हो जाता है ना, एक ही बनता है, उसका छोड़ दीजिए, कोई बात नहीं है। तो यहाँ पे अगर मैं बोलूँ कि ये जो सेट है ना एस ए, ये क्या करता है, एक ग्रुप फॉर्म करता है, और ग्रुप फॉर्म करेगा तो यहाँ पे बाइनरी ऑपरेशन होना चाहिए। तो बाइनरी ऑपरेशन आपको पता है ना, मैक्सिमम केसेज में क्या होता है, कंपोजिशन ऑफ मैपिंग, ठीक है ना, कंपोजिशन ऑफ मैपिंग। अब कंपोजिशन ऑफ मैपिंग की अगर मैं बात बोलूं तो ध्यान रखिएगा, यहाँ पे कंपोजिशन मतलब बुक्स में आप देखेंगे उसी को बोलते हैं ना मल्टीप्लिकेशन ऑफ परमुटेशन या परमुटेशन का प्रोडक्ट, लेकिन वो एक्चुअल क्या होता है, कंपोजिशन होता है। तो बाइनरी ऑपरेशन यहाँ पे जो जनरली होता है वो क्या होता है, कंपोजिशन ऑफ मैपिंग्स होता है, ठीक है। तो चलिए अब इसको मैं थोड़ा सा आगे एक्सप्लेन करता हूँ। चलिए फ्रेंड्स, तो यहाँ तक आपको सब कुछ कॉन्सेप्ट समझ में आया कि नहीं? यही बेसिक होता है, यही स्टूडेंट्स को कंफ्यूजन रहता है, तो आगे तो आप रखते हैं। परमुटेशन किसी भी सेट पे, फाइनाइट हो, नॉन फाइनाइट हो और इनफाइनाइट, क्या होता है, एक बाइजेक्टिव मैपिंग होती है। कुछ बुक्स में अगर ये सेट इनफाइनाइट है ना, मतलब जनरल, तो उसको ट्रांसफॉर्मेशन डिफाइन कर देते हैं, बट आप जो भी मैक्सिमम बुक्स देखेंगे ना तो वहाँ पे परमुटेशन ही लिखते हैं, ट्रांसफॉर्मेशन को ही। तो कोई भी सेट आप लेते हैं तो उस पर परमुटेशन क्या होता है, एक बाइजेक्टिव मैपिंग है उस सेट से लेके उसी सेट पे, प्रोवाइडेड वो सेट नॉन एम्प्टी होना चाहिए। क्लियर?
हम जो कुछ भी डिस्कस करेंगे परमुटेशन में, आपके बुक में या आगे भी, इनफाइनाइट सेट पे नहीं जाते हैं हम। जो सेट है नॉन एम्प्टी ए, इसको हम फाइनाइट ही लेते हैं और फाइनाइट सेट पे ही परमुटेशन की बात करेंगे और परमुटेशन ग्रुप्स की बात करते हैं। तो चलिए यहाँ पे अब मैंने जो एग्जाम्पल लिया कि परमुटेशन एक्चुअली कैसे बनाते हैं, तो परमुटेशन बनाने का मतलब किसी भी नॉन एम्प्टी सेट पे जो कि फाइनाइट में ले रहा हूँ, क्या करना है आपको, आपको बाइजेक्टिव मैपिंग्स बना देने हैं। जितने बाइजेक्टिव मैपिंग्स बनेंगे उस सेट से उसी सेट पे उतने ही क्या होंगे, परमुटेशंस होंगे। तो जैसे तो टू एलिमेंट्स लेंगे तो दो ही परमुटेशंस बनते हैं क्योंकि दो ही बाइजेक्टिव मैपिंग्स बनेंगी। अब इसी के कलेक्शन को हम क्या रिप्रेजेंट कर रहे हैं, एस ए। थ्री एलिमेंट्स अगर आपने सेट ए पे लिया तो एस ए क्या हो गया, ये सिक्स होता है, मतलब सिक्स परमुटेशंस बनेंगे। अब जो मेन टॉपिक है हमारा परमुटेशन ग्रुप ना, यहाँ पे लिखा है ना परमुटेशन ग्रुप। तो परमुटेशन ग्रुप क्या होता है, ये जो मैंने कोई नॉन एम्प्टी सेट लिया और उस पे जो है हम ये जो कलेक्शन इकट्ठा कर रहे हैं ना, क्या परमुटेशंस का उस सेट पे, तो ये जो एस ए होता है ना, यही ग्रुप फॉर्म करता है। इसी ग्रुप को हम क्या बोलते हैं, परमुटेशन ग्रुप। तो अगर ये एस ए है, ठीक है ना, तो यहाँ पे बाइनरी ऑपरेशन होना चाहिए। तो यहाँ पे जो बाइनरी ऑपरेशन होती है ना, वो क्या होता है, क्या होता है, कंपोजिशन ऑफ मैपिंग, ठीक है ना। तो यहाँ पे अब मैं डेफिनेशन लिखता हूँ परमुटेशन ग्रुप का। तो डेफिनेशन क्या है, डेफिनेशन परमुटेशन ग्रुप का, let A be a non empty set, non empty set, ठीक, and S A be the collection, be the collection बोलूं या सेट भी बोल सकता हूं, be the collection of all permutations, permutations on set A, then, then S A forms a group, forms a group, a group with respect to the binary operation, the binary operation, operation composition. देखिए ऐसे के एलिमेंट क्या है, परमुटेशंस, परमुटेशंस मतलब मैपिंग, तो operation, binary operation composition, ऑफ मैपिंग्स या फंक्शंस, ठीक है ना। तो मैं क्या बोल रहा हूँ, ये कलेक्शन जो होता है बाइनरी ऑपरेशन क्या होगा, कंपोजिशन ऑफ मैपिंग ना। कुछ बुक्स में इसी को क्या बोलते हैं, प्रोडक्ट ऑफ परमुटेशन। तो मैं ब्रैकेट में लिख देता हूं कि अगर कभी आ जाए तो आप कंफ्यूज ना करें। आ, ऑल्सो कॉल्ड, ये कंपोजिशन ऑफ मैपिंग को क्या बोलते हैं, also called the product, the product और मल्टीप्लिकेशन, और मल्टीप्लिकेशन, ठीक है ना, प्रोडक्ट और मल्टीप्लिकेशन ऑफ परमुटेशंस। यहाँ पे मैं लिख देता हूँ पूरा ऑफ परमुटेशंस। ये क्लियर हुआ? तो मैं क्या बोल रहा हूँ कि ये नॉन एम्प्टी सेट आपने लिया, इस पे कलेक्शन ये इकट्ठा कर लिया आपने सारे के सारे परमुटेशंस का वो, तो ये ऐसे ग्रुप फॉर्म करेगा, और ये ग्रुप फॉर्म करेगा तो बाइनरी ऑपरेशन होना चाहिए। बाइनरी ऑपरेशन जो लेते हैं वो क्या होता है, कंपोजिशन ऑफ मैपिंग्स। तो इसी कंपोजिशन ऑफ मैपिंग्स को कुछ बुक्स में क्या बोलते हैं, प्रोडक्ट या मल्टीप्लिकेशन ऑफ परमुटेशन। इसी कंपोजिशन का ही दूसरा नाम है। तो ये मैंने ब्रैकेट में लिख दिया, ठीक है ना। चलिए ब्रैकेट में लिख दिया। So, uh, forms of binary operation this, और इसको बोलते क्या है, and is called, and is called the permutation group, it's called the permutation group. इसी को हम क्या बोलते हैं, परमुटेशन ग्रुप। समझ में आ गया? अब कंपोजिशन ऑफ मैपिंग आपने किया होगा बहुत बढ़िया से, ठीक है ना। तो कैसे निकालते हैं, चलिए मैं इसको एग्जाम्पल के थ्रू एक्सप्लेन करता हूं। यहां पे ही ध्यान दीजिएगा, दो मैपिंग्स थे ना, मतलब दो परमुटेशन है। तो एग्जाम्पल वन में बाइनरी ऑपरेशन कैसे लगाएंगे, तो इसको मैं एग्जाम्पल के थ्रू वेरीफाई करता हूं कि कैसे ये प्रोडक्ट आप निकालते हैं, ठीक। तो ध्यान दीजिएगा, यहां पे मान लीजिए एफ वन एफ टू है ना, तो मैं पहले ये निकालना चाहता हूं। ये देखिए F one composite F two, ठीक, ये तो अब बुक में इसी को क्या लिखेंगे, ऐसे लिखते हैं एफ वन एफ टू, इसीलिए इसको क्या बोलते हैं, प्रोडक्ट या मल्टीप्लिकेशन। लेकिन ये एक्चुअल क्या है, F one composite F two. अब ये कैसे वर्क करेगा, तो चलिए ये मैं नोटेशन ये लिख दिया, तो ये कंपोजिशन है ना, तो क्या होगा, सेट ए के किसी एलिमेंट पे ऑपरेट होगा, तो चलिए ऑपरेट करवा के देखिए, दो ही एलिमेंट्स हैं। ए वन का इमेज क्या होगा ना, ऑब्वियस सी बात है अगर ये दो मैपिंग्स हैं, इनका कंपोजिशन मैं ले रहा हूँ तो ये किसी एलिमेंट पे ऑपरेट होंगे, तो ए वन पे। कंपोजिशन ऑफ मैपिंग का डेफिनेशन क्या था कि पहले एफ वन के अंदर उस एलिमेंट का इमेज निकाल लीजिए। तो एफ वन के अंदर इमेज क्या है, देखिए एफ वन जो है ए वन को क्या ले जाता है, ए वन पे ही ना, तो ये हो जाएगा आपका this will be A one. और ये ए वन को एफ टू किस पे ले जाता है, ध्यान दीजिए, तो ये एफ टू ले जाता है, कहाँ गया एफ टू, ए वन को ले जाता है ए टू पे, देखिए ए वन को ले जाता है ए टू पे, ठीक, तो ये हो गया ए टू। समझा पाया कि नहीं? और उसी तरीके से F one composite F two, अब ए टू का इमेज निकालिए तो एफ टू और यहाँ पे ए टू का इमेज, तो एफ वन के अंदर ए टू का इमेज क्या था, ए टू ही था। अब ए टू का इमेज एफ टू के अंदर क्या है वो देखिए, तो वो क्या है ए वन, तो ये हो जाएगा ए वन। समझ में आया कि नहीं? तो क्या यहाँ पे आया, ध्यान दीजिए, तो अगर मैं बोलूं कि ये F one composite F two आपने निकाला, ठीक है ना, तो ये क्या आएगा, क्लोजर प्रॉपर्टी होल्ड करना चाहिए ना, ये मैपिंग होगा ना। ऑब्वियस सी बात है, मैं बोल रहा हूं कि ये बाइनरी ऑपरेशन है कंपोजिशन। तो बाइनरी ऑपरेशन क्या होता था याद करिए, किसी भी सेट पे, नॉन एम्प्टी सेट पे अगर वो बाइनरी ऑपरेशन है तो G one cross G two से जी पे मैपिंग, मतलब यहाँ इस सेट का दो एलिमेंट लूँ, ऑपरेट करूँ तो इसी सेट का एलिमेंट आना चाहिए। तो मैंने यहाँ पे जो एस ए लिया उसका ये दो एलिमेंट्स लिया था, मैंने कंपोजिशन लगाया, मतलब इसको ऑपरेट किया। अगर कंपोजिशन बाइनरी ऑपरेशन है तो रिजल्टिंग एलिमेंट भी तो उसी एस ए का होना चाहिए। तो ये क्या आ रहा है ध्यान दीजिए, तो इसको अगर आपको समझना है तो ऐसे समझिए, दो एलिमेंट्स थे A one A two, A one की इमेज मेरी क्या आई फाइनली इस कंपोजिशन के रिस्पेक्ट में, A two, A one A two पे गया और ए टू किस पे गया, ए वन पे। ये मेरा क्या है आप देखेंगे, यही तो मेरा एफ टू है, ध्यान दीजिएगा, ए वन ए टू पे गया, ए टू ए वन पे, यही तो मेरा एफ टू कर रहा था। देखिए ए वन ए टू पे, ए टू ए वन पे। मैं समझा पाया कि नहीं, प्लीज़ बोलिएगा, ठीक है ना। तो that means क्या हुआ कि क्लोजर प्रॉपर्टी होल्ड कर रही है। अब इसको समझने के लिए, ठीक है ना, आप ऐसे करेंगे तो और अच्छे से समझ में आता है। ये तो मैंने आपको मैपिंग इमेज बता दिया, लेकिन जब परमुटेशंस की बात करेंगे तो ऐसे आप समझें ना, ये तरीका ज़्यादा अच्छा रहेगा। आप ऑपरेट कैसे करते हैं ध्यान दीजिए।
ये जो मैंने लिया है इसी पे बड़ा टेढ़ा है ये, ये मैंने बताया जस्ट एक्सप्लेन करके, लेकिन एग्जैक्टली आप इसको कर सकते हैं इस तरीके से। तो जब भी दो परमुटेशंस को ऑपरेट करें आप इसी तरीके से करिएगा। पहले F1 है, F1 के लिए ऐसे परमुटेशन मैंने लिखा था ना, ए वन ए टू, ये ऊपर एलिमेंट्स थे उसकी इमेजेस। तो F1 क्या करता था, ए वन को ए वन पे, ए टू को ए टू पे। देखिए यही मेरा F1 है। ये देखिए F2 क्या था, ए वन को ए टू पे, ए टू को ए वन पे, तो इधर ए टू आ गया, मतलब एफ टू आ गया, ये ए वन ए टू, इधर ए टू ए वन, हाँ? ये मेरा क्या है, एफ वन है, और ये मेरा क्या है, एफ टू है। ठीक, अब ये जो कुछ भी मैंने आपको बताया ना कि F one composite F two is equal to F two, वो कैसे आता है, ध्यान दीजिए। यहाँ पे इमेज निकालना है तो ए वन ए टू लिख लीजिए। ए वन का इमेज क्या होगा, तो इधर से चलते हैं, लेफ्ट टू राइट इधर चलेंगे, ठीक है ना। तो ए वन का इमेज यहाँ पे क्या आया, ए वन। अब इस ए वन का इमेज यहाँ पे क्या आया, देखिए ये ए टू, तो यहाँ पे आप लिख दीजिए ए टू। ऐसे आप कोई भी दो परमुटेशन को ऑपरेट करते हैं, मतलब कंपोजिशन लगाते हैं, क्लोजर प्रॉपर्टी निकालने की जो कोशिश करते हैं वो ऐसे ही। फिर से दो को ऑपरेट किया एफ वन एफ टू, इसको इस फॉर्म में लिख लीजिए, तो इनका रिजल्ट भी एक मैपिंग होगा। तो डोमेन सेट में तो ए वन ए टू ही रहेगा, ठीक है। तो ए वन का इमेज निकालना है तो पहले ए वन का इमेज इस एफ वन के अंदर निकालिए, क्या है, ए वन। अब ये जो इमेज आ रही है इसका इमेज निकालेंगे एफ टू के अंदर, तो ए वन का इमेज एफ टू के अंदर क्या है, ए टू। अब यहाँ पे आते हैं, दूसरा एलिमेंट क्या है, ए टू। ए टू का इमेज पहले एफ वन के अंदर क्या है, ए टू। देखिए यहाँ पे ए टू। अब इस ए टू का इमेज यहाँ पे निकालेंगे तो ए टू का इमेज क्या है, ए वन। और देखिए ये क्या है, यही तो एफ टू है, तो this is F two. तो यही मैं बता रहा था कि F one composite F two ये क्या आ रहा है, एफ टू, जो मैंने यहाँ पे आपको बताया था। तो आप ऐसे आदत डालें कैसे इमेज निकालते हैं या कैसे मल्टीप्लाई करते हैं दो परमुटेशंस को। मैं समझा पाया? तो चलिए अब मैं यहाँ से कोई दो मैं ले लेता हूँ, इस एग्जाम्पल टू में आपको समझाने की कोशिश करता हूँ इसी तरीके से। सो एग्जाम्पल टू मैं अपने से फॉर एग्जाम्पल एफ फाइव और फॉर एग्जाम्पल एफ फोर लिया, ठीक, F five F four composition है तो उल्टा लिखते हैं। अब इसको ऐसे मत पढ़िएगा कि एफ फोर पहले है, पहले एफ फाइव है ना, कंपोजिशन में यही कर-, लिखते थे ना, एफ कंपोजिट जी, तो यहाँ पे भी F five composite F four. तो ये क्या होगा, ध्यान दीजिएगा, पहले इसको आप लिख लीजिए।
ठीक है। तो ऑब्वियस ही बात है, ए यहाँ पे थ्री एलिमेंट्स थे ना, A one A two A three, A one A two A three, ठीक है ना। देखिए ये जो भी मैपिंग है एग्जाम्पल टू में, ए वन इस पे। अब ध्यान दीजिए, पहले मैं एफ फाइव पे आता हूँ। ए वन किस पे गया था, देखिए ए टू पे, और देखिए ए वन ए टू पे, ए टू ए थ्री पे, यही ना। तो चलिए इसको लिख लीजिए ए टू ए थ्री ऐसे ना। तो यहाँ पे A two A three, please check करिएगा, एफ फाइव की मैं बात बोल रहा हूँ, एफ फाइव देखिए, और ए थ्री किस पे गया था, ए वन पे, प्लीज चेक करिएगा, ये मेरा गया था ए वन पे, हाँ, ए थ्री ए वन पे, इस तरह से आपने लिखा। देखिए एफ फाइव में A one A two A two A three, A three जो है आपका ए वन पे, ये ठीक है। अब चलिए एफ फोर पे, एफ फोर मेरा क्या था, ये देखिए यहाँ पे ए थ्री फिक्स था, ए वन ए टू पे गया था, ए टू ए वन पे गया था ना, तो ए वन ए टू पे गया था, ए टू ए वन पे गया था, ए थ्री फिक्स था, ए थ्री ए थ्री पे, चेक कर लीजिए एफ फोर मेरा यही है। मैं समझा पाया? अब चलिए इसको कैसे मल्टीप्लाई करेंगे, तो जो रूल है परमुटेशन का वही आपको लगाना है, मैं जो अभी एक्सप्लेन किया, A one A two A three, ठीक है। चलिए अब इसको ऑपरेट करिए। तो मैंने क्या बोला था कि इन दोनों को ऑपरेट करेंगे मतलब मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या रिजल्ट आएगा, इसको देखना है। तो पहले ए वन का इमेज इधर से चलते हैं लेफ्ट टू राइट, कंपोजिशन है ना, F five composition F four, F four है। अगर कंपोजिशन में डाउट है, मेरा Ribhyaz Clasezj जो है का ट्वेल्व पे भी मैंने बनाया है, वहाँ पे आप ट्वेल्व की वीडियो जाइएगा, कंपोजिशन ऑफ मैपिंग मैंने डिटेल में वहाँ पे एक्सप्लेन किया है। चलिए तो ए वन का इमेज पहले यहाँ, ए वन का इमेज क्या आ गया, ए टू। अब ये जो इमेज आया इस एलिमेंट का इमेज मैं यहाँ पे देखूंगा तो ए टू का इमेज यहाँ पे क्या होगा, देखिए ए वन, तो ये हो गया मेरा ए वन, क्लियर। अब चलिए ए टू का इमेज देखना है तो ए टू का इमेज यहाँ पे क्या है, ए थ्री, ये देखिए ए थ्री। अब ए थ्री का इमेज यहाँ पे देखेंगे तो ए थ्री का इमेज यहाँ पे ए थ्री है, ठीक है। अब ए थ्री का देखना है तो ए थ्री का इमेज यहाँ पे ए वन और ए वन का इमेज यहाँ पे क्या है, ए टू, तो फाइनली ए टू, ठीक। तो ये क्या आ रहा है जरा देखिए, ये क्या आ रहा है, तो यहाँ पे अगर आप देखें प्लीज, तो ए वन ए वन पे गया, ए टू ए थ्री पे, ए थ्री ए टू पे, तो इसी में से कोई ना कोई होगा। ए वन ए वन पे गया, ए टू ए थ्री पे गया देखिए, और ए थ्री ए टू पे गया, ये क्या आ रहा है एफ टू, देखिए A two A three, A three A two, A one A one पे, ये एफ टू है मेरा, प्लीज चेक करिएगा, ठीक है ना। तो ये मेरा आ गया एफ टू। तो अगेन ये एस ए का मेंबर है, देखिए दो एलिमेंट्स को ऑपरेट किया तो ये अगेन एस ए का ही मेंबर आया। मैं समझा पाया कि नहीं, प्लीज बोलिएगा, ठीक है। तो क्लोजर प्रॉपर्टी अब समझ में आ गया होगा आपको कि फिर से मैं रिकॉल करता हूँ पूरी चीज़ें, कंफ्यूजिंग था, मैं समय दिया। फिर से कोई भी सेट लेते हैं उस पर परमुटेशन क्या होता है, बाइजेक्टिव मैपिंग है। अब उस सेट पे जितने भी परमुटेशन है उनको इकट्ठा कर लीजिए, उसको नाम दे दीजिए एस ए। तो ये एस ए एक ग्रुप फॉर्म करता है with respect to binary operation. यहाँ पे क्या होती है, कंपोजिशन ऑफ मैपिंग्स, ठीक है ना, कंपोजिशन ऑफ मैपिंग्स। इसी को क्या बोलते हैं, प्रोडक्ट या पर, मल्टीप्लिकेशन ऑफ परमुटेशंस कुछ बुक्स में। कैसे कंपोजिशन निकालते हैं, मैंने अलग अलग एस ए दो एलिमेंट जब लिया था ए में, ए वन ए टू, वहाँ पे मैंने ये ऑपरेट करके बताया। फिर एग्जाम्पल टू में जो मैंने थ्री एलिमेंट्स लिए थे वहाँ पे एफ फाइव और एफ फोर लिया ना, तो एफ फाइव और एफ फोर को मल्टीप्लाई किया, तो इस तरीके से आप लिखते हैं कंपोजिशन। तो देखिए ये आया, क्लियर, मैं समझा पाया कि नहीं। अब यहीं पे एक और चीज़ ज़रा मैं निकाल के दिखाता हूँ कि ये देखिए एफ फाइव और एफ फोर को मल्टीप्लाई किया, अब उल्टा कर दीजिए, एफ फोर और एफ फाइव को करिए, ये क्या आएगा, एफ फोर, देखिए F five composite F four, यहाँ पे F four composite F five, तो ये क्या होगा, अब डायरेक्ट यहाँ से हम करेंगे A one A two A three. A one का इमेज, अब देखिए ये उल्टा इधर से चलेंगे एफ फोर में, तो एफ फोर मेरा क्या था, देखिए एफ फोर ये है, मैं लिख दूँ, ये मेरा एफ फोर है और ये मेरा एफ फाइव है। तो अगर ये लिखना है तो चलिए मैं लिख दूँ, अदरवाइज आपको अननेसेसरली कंफ्यूजन होगा। पहले मैं लिख रहा हूँ इधर एफ फाइव, एफ फाइव ये था ना ये, तो A two A three A one और यहाँ पे A one A two A three. तो ये मेरा एफ फोर है, एफ फोर में ये A two A one A three, please check करिएगा, उल्टा गया मैं यहाँ पे F composite F, F five composite F four, यहाँ पे F four composite F five, तो ये मेरा जो है एफ फाइव है, क्लिक करिएगा, मेरा एफ फाइव है और ये क्या है एफ फोर है। समझा पाया कि नहीं, प्लीज चेक करिएगा। चलिए तो अब मैं चाहता हूँ ना कि ये जो प्रोडक्ट आएगा, मतलब क्लोजर प्रॉपर्टी के हिसाब से ये क्या एलिमेंट आएगा, A one A two A three. A one का इमेज यहाँ पे निकालेंगे, तो ए वन का इमेज ए टू और यहाँ पे ए टू का इमेज क्या है ए थ्री, प्लीज चेक करिए। अब ए टू का निकालिए इधर, इधर से चलते हैं ऐसे, तो ए टू का इमेज इधर ए वन, ए वन का इमेज is a to.
अब ए थ्री का निकालिए, ए थ्री का image A three, A three का इमेज यहाँ पे ए वन। अब ये क्या है, ध्यान दीजिए, ए टू ए टू पे गया, ए वन ए थ्री पे, ए थ्री ए वन पे, ये कौन सा परमुटेशन है? तो यहाँ पे देखिए ए टू ए टू पे गया, A one A three, A three A one, ये मेरा क्या है, एफ थ्री है, ये मेरा क्या है, एफ थ्री है, प्लीज चेक करिएगा। सो ये मेरा क्या आ गया, एफ थ्री। तो यहाँ पे मैंने क्या देखा कि बाइनरी ऑपरेशन को कम्यूटेटिव कब बोलते थे, अगर A O B this is equal to B O A, ये दोनों इक्वल हो जाए फॉर एवरी एलिमेंट। तो यहाँ पे मैं देख रहा हूँ कि F five composite F four not equal to, ये एफ टू आया, ये एफ थ्री आया, not equal to this. That means क्या हुआ कि ये इन जनरल जो है, ये जो यहाँ पे मैंने ऐसे लिया था एग्जाम्पल टू में, तो ये जो है अबेलियन नहीं है, कॉम्यूटेटिव नहीं है, मतलब अबेलियन नहीं है। तो यही मैं कॉन्सेप्ट आपको बता रहा था। तो चलिए मैं लिख देता हूँ, since, since F five composite, composite मैं लिखना नहीं चाहता हूँ क्योंकि नोटेशन में अब कंपोजिट नहीं लिखते, बस ऐसे ही लिखते हैं, not equal to F four F five. This will imply, this will imply permutation groups, permutation groups, permutation group in general होता है, लेकिन मैं इसी एग्जांपल को कर देता हूं। चलिए परमुटेशन ग्रुप ये एस ए, जहां पे ए मेरा क्या था, तीन एलिमेंट्स थे ना, A one A two A three, is not abelian, is not abelian, ठीक है ना। तो यहां से एक रिजल्ट है, अगर आप याद कर पाए तो मैं यहां पे रिजल्ट लिख देता हूं। अच्छा चलिए आगे कर दूंगा, आगे जब सिमेट्रिक ग्रुप डिफाइन करूंगा ना तो आगे मैं, तो यहां तक चीजें समझ में आई आपको? बिल्कुल टेढ़ा था, ये टेढ़ा कॉन्सेप्ट है। तो परमुटेशन क्या होता है, परमुटेशन ग्रुप क्या होते हैं, binary operation composition of mapping लेते हैं, और इन जनरल ये परमुटेशन ग्रुप कॉम्यूटेटिव नहीं होते, मैंने आपको एग्जांपल से बताया, ठीक है ना। अगर ए में थ्री एलिमेंट्स लिया था तो ये अबेलियन ग्रुप नहीं फॉर्म करता है, समझ में आया। अब यही से जो मेन है हमारा, जो सबसे इंपॉर्टेंट है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, वो क्या है, सिमेट्रिक ग्रुप। क्या, सिमेट्रिक ग्रुप। इसको हम लोग नेक्स्ट वीडियो में करेंगे, क्या, सिमेट्रिक ग्रुप। अब ये वीडियो मैं अभी अपलोड कर दूंगा, ठीक है ना, मैं भी एक आध वीडियो में और रिकॉर्ड कर लूं। अगर यहाँ पे जो इस वीडियो में सारे इंफॉर्मेशन थे आपके पास क्लियरली पहुंच जाना चाहिए, नहीं पहुंचा है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में कमेंट करिएगा, सो that एक आध दो एग्जाम्पल और करवा दूंगा। हालांकि ये परमुटेशंस के मल्टीप्लिकेशन पे एग्जाम्पल हम लोग आगे भी करते रहेंगे, तो घबराना नहीं है, समझते हुए चलिए मैं कैसे आपको बता रहा हूं। मैं समझा पाया कि नहीं प्लीज बोलिएगा। तो नेक्स्ट जो है सिमेट्रिक ग्रुप, होपफुली ये मेरा एफर्ट जो है आपके पास पहुंच पाया होगा, पहुंच पाया है। वीडियो को लाइक करिएगा, फ्रेंड्स के साथ शेयर करिएगा, कमेंट सेक्शन में कमेंट के थ्रू अप्रिशिएट करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जहां पे हम सिमेट्रिक ग्रुप करेंगे। Again wish you all a very happy new year 2024। ठीक है, सो चैनल मेरा जो है नाम मैंने बदल दिया, अब Ribhyaz Clasezj Higher math करके अब ये चैनल हो गया। पहले मेरे नाम पे था तो चैनल का नेम बदल गया है। ठीक है, तो अब इसको आप जो है अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए। अगर वीडियो अच्छी लगती है कमेंट सेक्शन में जरूर अप्रिशिएट करिएगा। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखें, पढ़ाई करते रहें। Thank you, thank you so much friends for watching my videos.